करीद 9,000 फीट की इंजाए पर भारत और चीम की सीमा से स्तटे शिकला की नमक्य पंचायत की डोगली नाले में गिरे हिंखंट के नीचे दबे सेना के 5 जवानों का 36 घंटे से 14 समय बीच जाने के बाद भी कोई सुराग नहीं मिल पाया के प्रशन के जवाब में परदेश के मुख्य मंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि एक चवान की डड़ बोडी तो निकाल दी गई है और संभावना यह जताई जा रही है कि उसमें 5 लोग और फंजे हुए हैं उन्होंने कहा rescue operation के लिए सारी टीम कई हूई है और उसमें लोकल प्रशाशन भी सरयोग दे रहा है लेकिन बहाँ की परिस्तितिया इतनी कटिन हैं कि जिसके करण बहाँ rescue operation करने में बहुत भाड़ी दिकत आ रही है लेकिन फिर भी सरकाल का पर्यास है कि जो भी सहयोग आर्मी और आईटी वीपी को रस्क्य ओपरेशन में दिया जा सके बुपय देनी की कोशिश कर रही है मुक्यमंत्री ने कहा कि उन्होंने प्रशाशन को आदेश दे रखे है एक डेट बॉड़ी तो उसमें से राप्ट कर ली है वो दिकाल दी गई है लेकिन संभावना ये व्यक्त की जारी है पांच लोग और उसमें फंसे हुए रेस्क्य ओपरेशन के लिए सारी तियों गई है लोकल प्रशाशन भी उसमें सहयोग दे रहा है लेकिन वहां की परस्थितियां इतिनी कठीन है जिसके कारण वहां रेस्क्य ओपरेशन करने में बहुत बड़ी दिक्कत आ लिए है लेकिन फिर भी हमारा प्रयास है कि सरकार की ओर से जो भी सहयोग वहां पर जो आर्मी को और आईटी वीपी को दिया जा सकते इस रेस्क्य को आदेश दे रखे हैं और वो पूरी मुस्तियादी के साथ उनको सभी देने की कोशीर कर रहे हैं लेकिन मौसम खराब होने के कारण है वहां दिक्कत आई है ठीक्यों शुक्रेशन परिक्षित अ कि Vik fragrance के वहां और देटों की समय खराब हैं अह सकते दोग एपा रेटक्षित उल्यंतक tapedा सकते है झालए झालए समय खजय मुदक्ड़खक रग झालए नियाँ आदों के समय स कंछने कारण।